नमस्कार, VaNi's Daily Beat में आपका स्वागत है। अभी हाल ही में शादियों का सीजन चल रहा था। हालाँकि मेरे पास एक दो इनविटेशन आए थे, लेकिन मैं किन्हीं कारणों से वहाँ जा नहीं पाई। तो मैंने सोचा शादियों में बनने वाला मेरा पसंदीदा मटर पनीर क्यों ना मैं घर पे ही बना के खा लूँ और इसकी रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। पेस्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक टमाटर लिया है और दो हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट दो चम्मच और दो प्याज। और तड़के के लिए मैंने लिया है चार टमाटर जिसे बारीक काट लिया है, दो प्याज जिसे मैंने लंबा लंबा काट लिया है और 250 ग्राम हरी मटर। और खड़े मसालों में मैंने लिया है एक छोटी इलायची, एक तेज पत्ता, पाँच लौंग, दस काली मिर्च, एक जावित्री, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी और एक चक्र फूल। और करीब 250 ग्राम पनीर लिया है जिसे क्यूब में काट लिया है। तो सबसे पहले एक पैन को लेना है। इसमें मैंने सात से आठ चम्मच तेल डाला है क्योंकि मुझे पनीर को फ्राई करना है। आप चाहें तो पनीर को बिना फ्राई करे भी डाल सकते हैं। पनीर को धीमी आंच पर सिर्फ दो से तीन मिनट तक ही फ्राई करना है। ज़्यादा फ्राई करने से ये खींचने लगता है, जो खाने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो बस इसका रंग बदल जाए इतना ही फ्राई करना है हमें। तो यहाँ पर हमारा पनीर फ्राई हो गया है, इसे मैं एक दूसरे बर्तन में निकाल ले रही हूँ। पनीर को फ्राई करके नमक पानी के घोल में डाल दे तो पनीर बिल्कुल सॉफ्ट रहेगी। अब मैं उसी पैन में एक चम्मच जीरा डाल रही हूँ। जीरा जब अच्छे से चटक जाएगा तो मैं साथ ही सारे खड़े मसाले डाल दे रही हूँ। खड़े मसाले डालने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज, और प्याज को सुनहरा होने तक भूनना है अच्छे से। जब तक प्याज भुन रही है तब तक मैं पेस्ट तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पर जार में मैंने डाला है प्याज, हरी मिर्च, टमाटर, धनिया की पत्ती और बिल्कुल थोड़ा सा पानी। तो इन सब का बिल्कुल महीन सा पेस्ट बना लेना है। तो ये देखिए हमारा पेस्ट बनके तैयार हो गया है और यहाँ प्याज भी बिल्कुल भुन गई है। तो अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे कुछ देर भूनने के बाद अब इसमें डाल दे रही हूँ प्याज का पेस्ट। तो इसे अच्छे से भून लेना है करीब पाँच से सात मिनट तक। बीच बीच में चलाते हुए इसे आठ मिनट तक ढककर पकाना है। और अब मैं इसमें हरी मटर डाल रही हूँ। इसे भी चलाते हुए करीब पाँच से सात मिनट तक भूनना है। फिर इसमें डाल देने हैं कटे हुए टमाटर। तो टमाटर को भी करीब सात से आठ मिनट तक भूनते रहना है और इसे बीच-बीच में चलाते हुए करीब दस मिनट तक ढककर पकाना है। तो दस मिनट बाद इसे खोलकर देखते हैं। तो ये देखिए ये अच्छे से पक गया है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ करीब डेढ़ चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इन सबको मिला के इसे फिर से पंद्रह मिनट के लिए ढककर पकाना है और बीच-बीच में चलाते भी रहना है। थोड़ी देर बाद इसमें डाल देना है थोड़ा सा पानी ताकि मसाले नीचे से ना लगें। और अब इसे फिर से करीब दस से पंद्रह मिनट ढककर पकाना है।
तो देखिए मसाले ने तेल कितना बढ़िया छोड़ दिया है, मतलब कि मसाले अब पक चुके हैं। तो अब इसे थोड़ा सा चला लेना है। फिर इसमें मैं डाल दे रही हूँ पनीर, जिसे मैंने पहले ही फ्राई कर लिया था। पनीर को मसालों में अच्छे से मिला लेना है और फिर इसे तेज आंच पर बिना ढके 10 मिनट तक लगातार भूनना है। फिर इसे अच्छे से भूनने के बाद इसमें डाल देना है पानी। तो मुझे इसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली नहीं चाहिए, इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो ग्लास पानी। अगर आपको ग्रेवी पतली चाहिए तो आप तीन ग्लास पानी डालें और बहुत ही गाढ़ी चाहिए तो आप सिर्फ एक ग्लास पानी डालें। अब पानी को अच्छे से मिलाते हुए इसमें डाल देना है नमक। तो नमक यहाँ पर मैंने एक चम्मच डाला है, आप अपने स्वाद के हिसाब से इसमें नमक डाल दें। सब्जी में नमक मिलाने के बाद मैं इसे पंद्रह मिनट के लिए ढककर पकाऊंगी। ये देखिए हमारी matar paneer की सब्जी बनके तैयार हो गई है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हलवाई बनाते हैं। इसे और डिलीशियस बनाने के लिए इसमें डाल देना है धनिया की पत्ती, जिससे इसका स्वाद और देखने में दोनों ही बहुत अच्छा लगता है। तो अब गैस को बंद कर देना है और चलिए अब इसे सर्व करते हैं। आप इसे रोटी, चावल या पराठे किसी के साथ भी खाइए, ये बहुत टेस्टी लगेगी। तो अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल VaNi's Daily Beat को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू सो मच.